हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आज मैं बताऊंगा समन क्या है इसके बारे में। दोस्तों, जो समन की परिभाषा है, समन एक ऐसी आदेशिका होती है जिसके माध्यम से अभियुक्त को लिखित रूप से इस बात के लिए निर्देशित किया जाता है कि वह निर्धारित स्थान, तिथि तथा समय पर न्यायालय में उपस्थित हो। इस आदेशिका को इसलिए जारी किया जाता है ताकि अभियुक्त अपने ऊपर लगाए गए आरोपों का उत्तर देते हुए स्वयं की प्रतिरक्षा कर सके, डिफेंस कर सके। इस आदेशिका के द्वारा अभियुक्त की उपस्थिति की अपेक्षा की जाती है। मामले के विचारण के समय यदि अभियुक्त न्यायालय में उपस्थित नहीं होता है तो उसकी उपस्थिति समन के द्वारा सुनिश्चित की जाती है। दोस्तों, सीधे अर्थ में ये समन की परिभाषा ये है कि समन एक प्रकार का बुलावा होता है जो न्यायालय द्वारा निर्देशित किया जाता है। जो अभियुक्त को ये इसलिए भेजा जाता है कि वो अपने ऊपर लगाए गए आरोपों को डिफेंस कर सके और आरोपों को बेबुनियाद बता सके, गलत बता सके कि मेरे द्वारा मेरे ऊपर लगाए गए आरोप गलत हैं। तो समन न्यायालय द्वारा भेजा जाता है तथा उसमें समन में उपस्थित होने की तारीख, समय, नाम, थाना, ये सब लिखा होता है। समन का प्रारूप जो धारा इकसठ में दिया गया है, न्यायालय द्वारा इस संहिता के अधीन जारी किया गया प्रत्येक समन लिखित रूप में होता है और दो प्रतियां होती हैं। दोस्तों, जो समन होता है वो दो प्रतियों में होता है। उस न्यायालय के पीठासीन अधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होता है और उस पर न्यायालय की मुद्रा होती लगी होती है। दोस्तों, जो समन होता है वो दो प्रतियों में होता है। उसमें पीठासीन अधिकारी द्वारा या न्यायालय के अधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होता है और उस पर न्यायालय की मुद्रा यानी कि मोहर लगी होती है। न्यायालय द्वारा जारी किया गया प्रत्येक समन स्पष्ट शब्दों शब्दों में न्यायालय के पद नाम के साथ होगा, यानी कि उसमें न्यायालय का नाम लिखा होगा कि कौन सा न्यायालय है। समन में उस स्थान, समय तथा तारीख का उल्लेख होगा। समय तथा तारीख का उल्लेख होगा जिसमें अभियुक्त उपस्थित हो सके। यदि समन बिना मोहर लगा ही जारी कर दिया जाता है तो उस दशा में समन का जारी किया जाना दोषपूर्ण माना जाएगा। अगर समन बिना मोहर लगा के या बिना हस्ताक्षरित करे जारी कर दिया जाता है तो वो समन दोषपूर्ण माना जाता है। साधारणतः समन मामले में अभियुक्त की हाजिरी सुनिश्चित करने के लिए मजिस्ट्रेट द्वारा समन की जारी जारी किया जाता है तथा वारंट मामले में अभियुक्त की गिरफ्तारी के वारंट जारी किया जाता है, किंतु मजिस्ट्रेट निष्पक्ष रूप से इस नियम का अनुपालन करने के लिए बाध्य नहीं है। समन सदैव लिखित रूप में होना आवश्यक है। दोस्तों, जैसा इसमें बताया गया है कि अभियुक्त की जो हाजिरी के लिए उसमें समन भेजा जा सकता है, किंतु ये मजिस्ट्रेट के ऊपर कोई बात नहीं होता कि वो समन भेजे या वारंट भेजे। दोस्तों, समन बुलावे के लिए होता है, जबकि वारंट जो होता है वो गिरफ्तारी के लिए भेजा जाता है। समन सदैव लिखित रूप में होना आवश्यक होता है। अभियुक्त को जारी किए जाने वाला समन का प्रारूप दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 61 की द्वितीय अनुसूची के प्रारूप में क्रमांक में दिया गया है। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, साक्षियों की उपस्थित हेतु जारी किए जाने पर समन दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की द्वितीय अनुसूची में दिया गया है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि समन किस प्रकार का होता है, उसमें नाम, पिता का नाम और न्यायालय की मोहर और आदेशिका जारी करने वाले अधिकारी के हस्ताक्षर होते हैं और उसमें मोहर लगी होती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे कि उनको आगे आने वाले वीडियो के बारे में जानकारी प्राप्त हो। और समन के बारे में कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।